हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज हम आपको भारत के कुछ ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें सुनकर तो दूसरे देश भी हैरान रह गए हैं। सागरमाला प्रोजेक्ट क्या है और इसमें भारत सरकार ने कितने पैसे खर्च किए हैं, कहां पर रोपवे लाइन बनाने का प्लान किया गया है, कैसे ग्लेशियर में से रोड को निकाला जाएगा और हमारा भारत ऐसा पहला देश होगा जो इस तरह के रोड को बनाएगा। लेकिन ये रोड कहां बनाया जाएगा? अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सभी सवालों के जवाब तो हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिए। चलिए फिर शुरू करते हैं। नंबर एक, सागरमाला प्रोजेक्ट। दोस्तों, सबसे पहला प्रोजेक्ट है सागरमाला प्रोजेक्ट। इसमें भारत सरकार ने भारत की 7500 किलोमीटर में फैली कोस्ट लाइन को बेहतर बनाने का जिम्मा उठाया है। इस प्रोजेक्ट में बहुत से काम शामिल है, जैसे rail connectivity, road construction, चौदह कॉस्टली इकोनॉमिक जोन्स और कॉस्टली इकोनॉमिक यूनिट को बनाने का भी प्लान किया गया है। साथ ही इस प्रोजेक्ट में सभी दूर दूर बने पोर्ट्स को एक दूसरे से कनेक्ट भी किया जा रहा है, जिनके लिए सड़कें और रेल से कनेक्टिविटी की शुरुआत की गई है। इसके अलावा पाइपलाइंस और वाटर वेव्स को भी बेहतर बनाने की पहल की गई है, यानी इस एरिया में पानी से लेकर रोड कंस्ट्रक्शन हर एक चीज की बेहतर सुविधा देखने को मिलेगी। अब सोचिए, जब एक प्रोजेक्ट में इतने सारे काम होने हैं तो भाई काम करने के लिए लोग भी तो चाहिए। जी हाँ, एक लाख के करीब लोगों को रोजगार मिलेगा। बता दें कि आंध्र प्रदेश सरकार ने सागरमाला प्रोजेक्ट के लिए करीब 36 परियोजनाएं प्रस्तावित की हैं। ये जितना बड़ा प्रोजेक्ट है उतना ही बड़ा इसका खर्चा भी होगा। जी हां, बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट को बनाने में लगभग 6.5 ट्रिलियन डॉलर रुपए खर्च किए जाएंगे। Number two, project Himank. Himank project दुनिया का सबसे हटके, शानदार और खतरनाक प्रोजेक्ट होने वाला है, क्योंकि भाई भारत ने तय किया है कि अब वो ग्लेशियर पर रोड बनाएगा ताकि कनेक्टिविटी को बढ़ाया जा सके, और इसके लिए लद्दाख के इलाके को चुना गया है क्योंकि ये एरिया बहुत ज्यादा ऊंचा, पथरीला है। और वैसे इस रोड को करीब 17,800 फीट की ऊंचाई पर बनाने का प्लान किया गया है। लेकिन ये प्रोजेक्ट इतना भी आसान नहीं होने वाला, क्योंकि ग्लेशियर वाले इलाके में मौसम बहुत ही सर्द रहता है और यहाँ बर्फबारी होना तो आम बात है। ऐसे में ठंड को चुनौती देना और रोड को आगे बढ़ाना कितना मुश्किल होगा ये आप अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन इस चुनौती भरे काम को पूरा करने का दावा बोर्ड रोड एसोसिएशन ने किया है। इसकी काबिलियत पर तो कोई शक नहीं है। अगर यह प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो जाता है तो यह दुनिया का पहला ग्लेशियर रोड होगा, यानी भारत के अंदर एक ऐसा रोड होगा जो न सिर्फ पूरी दुनिया में मशहूर होगा बल्कि देखने में भी काफी खूबसूरत होगा। इस प्रोजेक्ट के बाद जैसे भारत का नाम और ऊंचाइयों पर पहुंच जाएगा।
Number three, supernova स्प्रा। दोस्तों, जिस तरह दुबई की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा ने लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है, उसी तरह भारत भी अपने देश में सबसे ऊंची बिल्डिंग बनाने की तैयारी में जुट गया है। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य है भारत की सबसे ऊंची बिल्डिंग जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग बनाई जाए और इसके लिए जगह चुनी गई है नोएडा। जी हाँ, नोएडा के सेक्टर नंबर चौरानवे में इस बिल्डिंग की नींव रखी गई है। इस बिल्डिंग में करीब 80 फ्लोर्स देखने को मिलेंगे। इस बिल्डिंग को रेजिडेंशियल पर्पज के साथ दूसरे कामों के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। वहीं इसकी ऊंचाई करीब 300 मीटर रखी जाएगी। बड़ी खबर यह है कि इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाली कंपनी सुपरटेक का कहना है कि इस बिल्डिंग का लगभग 90% काम तो पूरा हो चुका है और अब बचा जो 10% का काम है वो 2024 तक तो कंप्लीट हो ही जाएगा और इसी साल इसे टूरिस्ट के लिए खोल दिया जाएगा। आपको बता दें कि मुंबई में जो सबसे बड़ा स्काई स्क्रैपर है जिसका नाम वर्ल्ड वन है, उसको भी ये ऊंचाई पीछे छोड़ देगी और भारत की शान बनकर दिखाएगी। Number four, Manipur railway station. दोस्तों, भारत की खूबसूरती कही जाने वाले मणिपुर जाना तो हर किसी की तमन्ना होती है। चाहे यह खूबसूरती के मामले में सबसे आगे तनकर खड़ा रहता है, वहीं विकास के मामले में यह सबसे पीछे नजर आता है। लेकिन इधर भी अब विकास की लहर चल पड़ी है और जीरीबाम प्रोजेक्ट के तहत इम्फाल रेलवे लाइन के करीब 13,900 लागत वाली एक रेलवे लाइन बनाने का प्लान बनाया गया है। इस रेलवे लाइन की लंबाई करीब 111 किलोमीटर रखी गई है और इतनी दूरी के बीच लगभग 8 रेलवे स्टेशंस भी बनाए जाएंगे। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए 62 किलोमीटर तक लंबी सुरंग बनाई जाएगी। साथ ही इस प्रोजेक्ट के अंडर ही 134 छोटे पुल भी शामिल किए गए हैं। मणिपुर की खूबसूरती में तो जैसे इस रेलवे लाइन के बनने के बाद चार चांद ही लग जाएंगे और भारी मात्रा में टूरिस्ट का भी आना जाना लगा रहेगा। Number five, Mumbai ropeway project. चलिए अब आपको एक शानदार और कई लोगों का ख्वाब पूरा करने वाले प्रोजेक्ट के बारे में बताते हैं। लेकिन इसके बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आपने कभी ना कभी रोपवे की सवारी तो की होगी और जिन्होंने नहीं की उनका दिल तो यकीनन रोपवे ट्रैवल को देखकर जोर जोर से उछलने लगता होगा कि काश हम भी इस पर बैठ पाते। तो इस सपने को साकार करने का भारत ने फैसला कर लिया है और ये रोपवे समुद्र के ऊपर बनाया जाएगा। जी हाँ, मुंबई नगरी में समुद्र के ऊपर इस प्रोजेक्ट पर काम करने की शुरुआत भी हो चुकी है। आपको बता दूं कि इस रोपवे की लंबाई या दूरी लगभग 8 किलोमीटर तक रखी जाएगी, यानी आप मुंबई के पूर्वी तट में मौजूद सेवरी और रायगढ़ जिले के हिस्टोरिकल एलिफेंटा द्वीप के बीच ये बनाया जाएगा। सेवरी से एलिफेंटा केव तक जाने में करीब हमें एक घंटे का सफर तय करना पड़ता है, लेकिन इस रोपवे के बन जाने के बाद ये सफर महज 14 मिनट का हो जाएगा, यानी कम समय में लुत्फ ज्यादा। वैसे भी एलिफेंटा केव में हर साल हजारों की संख्या में लोग घूमने जाते हैं, पर जब यह प्रोजेक्ट पूरा होगा तो टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। Number six, diamond research. Bharat के गुजरात के सूरत शहर में एक इंटरनेशनल ट्रेडिंग हब बनाया जाएगा। इस हब को ही वर्सेटाइल सिटी और ड्रीम सिटी का नाम दिया गया है। वैसे तो सूरत को शुरू से ही डायमंड का एक बड़ा खजाना माना जाता है। यहाँ करीब पैंतीस हजार डायमंड प्रोसेसिंग यूनिट मौजूद है। इस हब को 810 हेक्टेयर में बनाने का प्लान किया गया है। इसे गुजरात का तीसरा सबसे स्मार्ट सिटी बताया जा रहा है। इसमें हीरो के व्यापार को आगे बढ़ाया जाएगा और एक्सपोर्ट्स में भी काफी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इस सिटी में बैंक की फैसिलिटी भी देखने को मिलेगी, यानी इस सिटी के बन जाने से भारत की अर्थव्यवस्था को काफी बढ़ावा मिलेगा और साथ ही डायमंड और बैंकिंग सेक्टर दोनों में काफी नाम ऊंचा होगा। नंबर सात, नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। दोस्तों, अब बात होने वाली है नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, जिसे डीबी पाटिल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस एयरपोर्ट की शुरुआत बोले तो न्यू साल 2018 में ही की गई थी और खुद इसकी न्यू प्रधानमंत्री मोदी जी ने रखी थी और जल्द ही इसके कंस्ट्रक्शंस के काम को शुरू भी कर दिया गया है। इस एयरपोर्ट को तीन फेज में बनाने का प्लान किया गया है। पहले फेज में हर साल ढाई करोड़ पैसेंजर्स को एकोमोडेट करने के लिए इसे बनाया जाएगा और फिर इसका डेवलप करके इसको और बढ़ाया जाएगा। साथ ही पैसेंजर्स की संख्या में भी इजाफा होगा और यह संख्या दो से पाँच करोड़ से बढ़कर नौ करोड़ तक पहुंच जाएगी। आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट पर अडानी का भी हिस्सा है, यानी कि इस प्रोजेक्ट में चौहत्तर परसेंट शेयर्स तो अडानी जी के हैं और वहीं सी I D C O के करीब 26 परसेंट शेयर्स का हिस्सा है, यानी ये प्रोजेक्ट इन्हीं दोनों का हिस्सा है। जब ये सक्सेसफुल बन जाएगा तो मुंबई का दूसरा मेट्रोपॉलिटन एयरपोर्ट होने का टाइटल अपने नाम कर लेगा। दोस्तों, आपको किस प्रोजेक्ट के तैयार होने का सबसे ज्यादा इंतजार है, comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। अब आप हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं या इससे पहले बार जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।